गीता में एक शब्द आयो आहे स्वाधर्म, स्वाधर्म जो माना अच्छा, स्वाधर्म जी व्याख्या अलग-अलग विद्वानन, अलग-अलग नमुने सां कही आए, एक अर्थ में एक विद्वानन जी अनुसाद, स्वाधर्म जो मतलब आये, सेल्फ ड्यूटी, स्वाधर्तव्य, पैंजे विद्वानन जी अनुसाद, स्वाधर्म आये, आने जी हैं ते श्री कृष्ण भगवान गीता में अर्जुन के उपदेश्टो जेस, तुमों शत्रिय आई, एक शत्रिय जो धर्म रूंद आये, लड़ाई करन, तुन्जे हूं लड़ाई कर, तुन्जे मता इये न सुहन दो, तुम युद्ध जो मैदान छड़े करे, व स्वध धर्म जो मतलब आये, पैंजी क्वालिटी स्वध धर्म, यानि कि सेल्फ क्वालिटी, या खुद्ध जी क्वालिटी थे पहचानन, पैंजी गुणन थे पहचानन, पैंजा गुणा केड़ाईन, हर इंसान पैंजी पैंजी खुद्ध जे अंदर जाके करे, सेल्फ क कोलिटी सर्च करें तक मुझे में केला वस्थ फऐन मुझे में केला गुणा एन एं उनन गुणन जे मुझिब ही ही कुण करम करें जी ये मिसालत और एक लेखक आये आने उन्हों जो धर्म आये उन्हों जी क्वालेटी आये लिखाण तो लिखाण दोई पर उनके अगर चौंस तू लिखाण छडे करे आउं तू नेता गिरी कर तछा करे सगंदू ये एकड़ बेकड़ अध्याएं जेके लिखाण वारा न पर हर लेखक तर नेता ना थोड़ थाई सके तो आउन्हों जी क्वालेटी आये थो लिखे तो लिखन दोई लिखन में पैंजों पानके आनंदित मैसूस कर तो आउन्हों जी सेटिस्फेक्शन विलनस पर पैंजी जे को स्वर धर्म ना है पैंजी जे का सेल्फ क्वालिटी का ने उन्हें जे अगेंस्ट मनी करें अगर पानको कम कयूं था तो पैंजी पानके रूहानी आनंद मैसुश न थीन दो आए एक मजबूरी मैसुश थीन दिया एक बोज मैसु क्वालिटी यानि की क्वालिटी सर्च कयों कि तांजे में कहड़ों गुणाए ए उन्हें जे अनुरूप यी कर्म करण याए स्वर धर्मजी व्याख्या